SHAHRUKH KHAN की मोस्ट डिमांडेड सीरीज don, जिसके तीसरे पार्ट को लेकर चर्चाएं चल रही हैं। इस फ्रेंचाइजी के अंदर शाहरुख खान हमेशा अप टू डेट लुक में दिखाई देते हैं। वे black shirt, black tie, black pant और ब्लैक ब्लेजर में हमेशा एक जेंटलमैन के लुक में नजर आते हैं। लेकिन don 3 में वे अपने लुक्स के साथ एक्सपेरिमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं। इस बार don 3 की कहानी में काफी सारे बदलाव किए जाएंगे। इस बार शाहरुख खान don 3 के अंदर 6 से 7 लुक्स में नजर आएंगे ताकि उन्हें पुलिस ना पकड़ पाए। इसके अलावा उनका don 3 का कैरेक्टर एक रियल लाइफ don के कैरेक्टर से थोड़ा सा inspired होगा, जैसे केजीएफ में रॉकी का कैरेक्टर inspired था, कुछ वैसे ही शाहरुख खान का भी कैरेक्टर inspired होगा। लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि कौन शाहरुख खान का कॉस्ट्यूम डिजाइन करेगा। मैं आपको बता दूं कि इसके लिए हॉलीवुड के मशहूर कॉस्ट्यूम डिजाइनर को बुलाया जाएगा जो शाहरुख खान के लुक को डिजाइन करेंगे और उन्हें नेवर सीन बिफोर अवतार में उनके फैंस के सामने पेश करेंगे। तो आप लोग कितना एक्साइटेड हैं शाहरुख खान को डिफरेंट लुक में देखने के लिए, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। शाहरुख खान की don फ्रेंचाइजी एक सुपर डुपर हिट फ्रेंचाइजी रही है। ये ऐसी फ्रेंचाइजी रही है जिसने शाहरुख खान को तब मदद की जब शाहरुख को सबसे ज्यादा जरूरत थी। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये दोनों मूवी अर्ली 2000s में आई थी और तब जो ऑडियंस थी और आज जो ऑडियंस है उसमें जमीन आसमान का फर्क है। तो ऐसे में क्या ये सही होगा कि don 3 movie इस समय बनाई जाएगी? तो चलिए मैं आपको इसका जवाब देती हूँ। देखो दोस्तों, अगर don 3 की मूवी don 1 और don 2 से रिलेटेड ही हुई तो don 3 नहीं चल पाएगी, क्योंकि 2006 की ऑडियंस और 2023 की ऑडियंस में अंतर है। अगर शाहरुख खान को don 3 को आज के टाइम पर हिट कराना है तो उन्हें आज के किसी रियल लाइफ क्राइम पर बेस्ड स्टोरी बनानी होगी जो उनकी don movie को सूट कर सके। उसमें कई सारे हाईटेक डिवाइस दिखाने पड़ेंगे और कुछ ऐसे डिवाइस भी दिखाने पड़ेंगे जो हमें फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। इससे ये होगा कि आज की ऑडियंस फिल्म से कनेक्ट कर पाएगी। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो इस टाइम पर don 3 नहीं चल पाएगी। आजकल सिनेमा वर्ल्ड में नया ट्रेंड चालू हो गया है यूनिवर्स क्रिएट करने का, जो काफी सुपर हिट रहा है। इसकी शुरुआत खुद शाहरुख खान ने की है अपनी पठान फिल्म के साथ, और जैसा पठान को रिस्पॉन्स मिला है उसे देखते हुए हो सकता है कि शाहरुख खान अपील don फ्रेंचाइजी को एक यूनिवर्स में बदल दे और हमें don 3 के अंदर शाहरुख खान के अलावा भी कई सारे स्टार्स देखने को मिल सकते हैं और कई सारे विलन भी देखने को मिल सकते हैं। और हो सकता है कि don 1 और don 2 के कुछ विलन भी हमें don 3 में नजर आए, जिसकी मदद से don 3 से यूनिवर्स बनाने की शुरुआत हो। ऐसा हो सकता है क्योंकि don एक ऐसी फ्रेंचाइजी है जिसके अंदर मल्टीपल कैरेक्टर आप सोच सकते हो, जिनमें कुछ शाहरुख खान के साथ रहे और कुछ उनके खिलाफ पर, लेकिन उन्हीं के साथ रहे और उनको गिराने की कोशिश करते रहे ताकि वो don बन सके।
ऐसे ही कुछ नए ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ जो पहले किसी ने ना देखी हो या देखी भी हो तो उसे एक नए अंदाज के साथ दिखाएं। अगर ऐसा हो गया तो डॉन फ्रेंचाइजी का यूनिवर्स अवेंजर्स के यूनिवर्स से भी बड़ा होगा, क्योंकि डॉन फ्रेंचाइजी सिर्फ एक फ्रेंचाइजी नहीं है, वो एक इमोशन है और दो जनरेशनों के भावनाओं को संजोती है। अगर उसका यूनिवर्स बनाया जाए तो वो दुनिया का सबसे अच्छा यूनिवर्स हो सकता है। आपका इस यूनिवर्स को लेकर के क्या ख्याल है, हमें फटाफट से बताइए कमेंट सेक्शन में। और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।